नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज ख़बर कार्यक्रम। पहले दौर का मतदान हो गया, दूसरे चरण की तैयारी है। चुनाव जीतने के लिए जितने उल्टे सीधे फंडे, हथकंडे, नफरती कारतूस अपनाए जा सकते थे, तकरीबन सारे के सारे या तो अपनाए जा चुके हैं या उनको फेंकने की तैयारी है, उनके इस्तेमाल के लिए पूरी की पूरी फौज तैयार है। इसके लिए हमें दिखाई देता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक तरफ कमान संभाले हुए हैं, दूसरी तरफ गृह मंत्री अमित शाह, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, सारे के सारे लोग जिस तरह से उत्तर प्रदेश को दूसरे ढंग से, उनकी राजनीति को पूरी तरह से धार्मिक उन्माद में फेंटने की कोशिश कर रहे हैं, वह बता रही है कि भाजपा के लिए मुश्किल है यह चुनावी डगर। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। अब मिसाल के तौर पे देखिए, उत्तर प्रदेश की राजनीति को साधने के लिए कर्नाटक में, जी हां, कर्नाटक में फसाद करवाया जा रहा है। हिजाब को लेकर जिस तरह से ध्रुवीकरण किया जा रहा है, जिस तरह से मुस्लिम महिलाओं को निशाने पे लिया जा रहा है और उसके लिए पूरी संगठित फौज तैयार है, तैनात है। यहां तक कि अदालतों का जो पूरा का पूरा रुख और रवैया है वह कहीं से भी जो लोकतांत्रिक अधिकार हैं उसके पक्ष में खड़ा होता नहीं दिखाई दे रहा है। सवाल सबसे बड़ा यह है कि आखिर अचानक हिजाब पहने मुस्लिम लड़की को, मुस्लिम महिला को निशाने पे लेने वाले ये लोग दरअसल चाहते क्या हैं। इसी बीच चुनावी सभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिक्र करते हैं तीन तलाक का, जिक्र करते हैं कि इसे किस तरह से खारिज उन्होंने कानून के जरिए किया और मुस्लिम महिलाओं को आज़ादी दिलाई। लेकिन ठीक उसी समय उनकी सरकार, उनके लोग किस तरह से मुस्लिम महिलाओं के पीछे पड़े हुए हैं। पूरी की पूरी लिंचिंग मॉब तैयार है कर्नाटक में, जिसके वीडियो फुटेज आपको सब दिखाई दे रहे हैं। वहां पर जो लोग मुस्लिम महिलाओं को निशाने पे ले रहे हैं, दरअसल वह चाहते हैं कि इस आधार पर मुसलमानों के खिलाफ नफरत को बड़े पैमाने पर ध्रुवीकृत किया जाए ताकि उसका फायदा उन्हें चुनाव में लगे। और जिस तरह से पूरा का पूरा पैटर्न चल रहा है, इसमें इस आशंका से मुंह नहीं मोड़ा जा सकता कि इसका फायदा भाजपा को होगा। अच्छी बात यह है कि जिस तरह से कॉलेज, स्कूलों में पढ़ने वाली मुस्लिम लड़कियों को निशाने पे लिया गया, उन्हें पढ़ने से रोका गया, उन्हें कॉलेज में जाने से रोका गया और उसके लिए एक संगठित भीड़ उतरी। उसके खिलाफ एक बड़े पैमाने पर विरोध सिविल सोसाइटी का, नारीवादी संगठनों का, डेमोक्रेटिक प्लेटफॉर्म्स का, सबका बड़े पैमाने पर विरोध हुआ और सब लोगों ने बहुत साफ-साफ शब्दों में कहा कि भारत का कॉन्स्टिट्यूशन हर एक व्यक्ति को अपना मजहब, अपना धर्म फॉलो करने का, उसको प्रैक्टिस करने का पूरी की पूरी इजाज़त और छूट देता है। यहाँ देखिए जो प्रेस रिलीज जारी की गई उसमें साफ तौर पे लिखा गया है कि जब सिख धर्म के जो अनुयायी हैं वह पगड़ी पहनकर जा सकते हैं, काम कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, तब आखिर क्या वजह है कि हिजाब पहने मुस्लिम लड़कियों को निशाने पर लिया जा रहा है। लेकिन यह सारा कुछ जिस तरह से, जिस तेजी से प्रोपोगेट किया जा रहा है, जिस तरह से चारों तरफ फैलाया जा रहा है, उसका मकसद बहुत साफ है। एक तरफ उत्तर प्रदेश से लेकर उत्तराखंड तक बार-बार दुहाई दी जा रही है कि किस तरह से आप इस दंगे को मत भूलिए, उस विवाद को मत भूलिए, लेकिन वहीं दूसरी तरफ इस तरह से ध्रुवीकृत करके दो तरफों में भारतीय मतदाता को बांटने की साजिश बहुत तगड़ी चल रही है। ठीक इसी बीच हमें यह भी दिखाई दिया कि किस तरह से अपने अपने पत्ते भाजपा उत्तर प्रदेश में खेल रही है, खेलने की कोशिश कर रही है। पहले दौर का मतदान जिस समय चल रहा था, खत्म होने के ओर था, उसी समय यह फैसला आया कि केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा को जमानत मिल गई। उनके ऊपर हत्या का आरोप है। आप देखिए कि क्या यह महज इत्तेफाक है कि जिस समय वह पूरी किसान बेल्ट मतदान कर रही थी, अपना मन बना चुकी थी, उतर चुकी थी मतदान केंद्रों में, ठीक उसी समय यह फैसला आता है और जो फैसला है उसकी जो भाषा है वह अपने आप में किसानों की लंबी जो मांग रही है उसको बहुत अवहेलना करने वाली पूरी की पूरी भाषा हमें दिखाई देती है। यहाँ आपको याद दिला दें, और मुझे लगता है हम सबको यह याद करना, यह वीडियो बार-बार देखना बेहद ज़रूरी है कि किस तरह से 3 अक्टूबर 2021 को लखीमपुर में केंद्रीय गृह मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा की गाड़ी ने किसानों को रौंद दिया था। वे किसान एक शांतिपूर्ण प्रदर्शन करके, जो Kisan Andolan चल रहा था पूरे देश भर में तीन कृषि कानूनों की वापसी के सवाल पर, वहां से प्रदर्शन करके लौट रहे थे। और बहुत साफ दिखाई देता है इस वीडियो में कि पीछे से गाड़ी ने, जो एसयूवी गाड़ी थी, वह रौंदती हुई गई। उसमें एक पत्रकार की भी मौत होती है। आज जिस समय यह आरोपी बाहर है, जमानत मिली हुई है, तब जरूरी है इन तमाम वीडियोस को देखना, उन परिवार वालों की वेदना को सुनना जो उस समय भी इस आशंका से ग्रस्त थे कि न्याय नहीं मिल पाएगा। और आज कम से कम जिस समय चुनावी समर में उत्तर प्रदेश उतरा हुआ है, यह घटना बता रही है कि न्याय मिलना कितना मुश्किल है। आइए सुनते हैं परिजनों की वेदना।
सरकार नहीं साथ देगी, साथ देती तो काहे जमानत उसको मिलती।
ਹਾਂਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਇਹ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਭੈਣ ਨੇ ਅਮਨਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ। ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਉਮੀਦ ਹੈਗੀ ਹੈ?
ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਆ, ਉਹ ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਮਦਦ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਵੀਰ ਦਾ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਬਸ ਇੰਨੀ ਕੁ ਬੇਨਤੀ ਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿਵਾਓ।
ਤੇ।
इसी बीच आपके साथ हम यह भी साझा करना चाहेंगे कि जब उत्तर प्रदेश से लेकर गोवा तक मैं NewsClick की टीम के साथ सफर कर रही थी, तो किस तरह से लोगों ने जवाब दिया सरकारी प्रचार का, किस तरह से अपने मुहावरे गढ़े जा रहे हैं जमीन पर, क्योंकि इससे पता चलता है कि भारतीय लोकतंत्र कितना वाइब्रेंट है और लोगों की जो सृजन शक्ति है वह कितनी जबरदस्त है। हम सब देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तरह से इन पांच राज्यों में चुनाव जिताने के लिए कमर कस रखी है। अलग-अलग परिधानों में वो अलग-अलग जगह जा रहे हैं, भाषण दे रहे हैं और गोवा के बारे में तो उन्होंने इतिहास ही रच दिया। हालांकि बाद में यह ट्वीट डिलीट कर दिया गया, लेकिन आपको दिखाई दे रहा है इस समय स्क्रीन पर और सुनाई दे रहा है उनका भाषण, जहां गोवा की स्पेलिंग ही उन्होंने बदल दी, क्योंकि शायद क्या गड़बड़ी हुई, भाषण लिखने वाले की गड़बड़ी हुई, या उनको लगता होगा कि उनकी सरकार इस बार गोवा में आएगी तो गोवा की स्पेलिंग ही इस तरह से कर देंगे। उन्होंने बताया कि गोवा जी ए ओ है और उसमें वह बोलते भी हैं कि G for governance, A for aspiration, O for opportunity. Modi ji, सब कुछ सही है, लेकिन चुनाव से पहले ही किसी राज्य का नाम बदलना शायद वहां की जनता को रास नहीं आएगा। यहाँ बात सिर्फ किसान नेता राकेश टिकैत के कोको ले गई भाजपा के वोट, सिर्फ उसका ही नहीं है। यह शब्द तो बहुत वायरल हुआ ही, यह वीडियो बहुत वायरल हुआ और लोगों को समझ ही नहीं आया कि यह कोको क्या बला है। इसी तरह से इसी ढिकौली गांव के वाल्मीकि समाज के यह बुजुर्ग व्यक्ति, देखिए किस तरह से सवाल पूछते हैं सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से, योगी आदित्यनाथ से अपनी अपनी शब्दावली में। वह कहते हैं कि जब हमारे पास खाने को कुछ नहीं है तो हम मंदिर लेकर क्या करेंगे।
जो जायज बात है वो कहेंगे, जो नाजायज है वो नहीं कहेंगे, जो जायज है गरीब के लिए वो कहेंगे। हम
लोग ही चाहिए मैं।
हम अनाज दे रहा, क्या अनाज तो हमारी पूर्ति हो जाएगी?
नहीं ना
महीने में पंद्रह दिन में ए, एक यूनिट पर पाँच किलो अनाज देता है, चार यूनिट पर चार, कितना आ गया? बीस किलो। बीस किलो अनाज में मेरे छह परिवार के खाने वाले और आ गया अभी मेरे यार रिश्तेदार, पूर्ति हो जाएगी मेरी उनसे। हम बच्चे कहाँ से ब्याएंगे? जब नौकरी नहीं मिलेगी तो बच्चे कहाँ से ब्याएंगे? नो बताओ।
नौकरी एक बड़ा मुद्दा है, नौकरी बड़ा मुद्दा है।
पढ़ाएंगे क्या? हाँ जी।
और वहीं यह दूसरे सज्जन यह कहते हैं कि पत्थर तो मक्खी को भी नहीं मार सकता, मक्खी को मारने के लिए भी इंसान चाहिए। यानी वह बताते हैं कि इंसान की जिंदगी में धर्म की जगह क्या है।
ये बाजीगर है, ये लोगों को भगाते हैं।
मोदी क्या मोदी?
छंद आदमी है, सरमादार, ये सरमादारों की पार्टी है, ये किसान मजदूर की पार्टी नहीं है। किसान मजदूर तो परेशान है।
लेकिन काफी काम भी तो किया योगी जी ने पिछले पांच साल में।
क्या काम किया?
मंदिर बनवा दिया, काशी बनवा दिया, राशन दे दिया।
मंदिर में क्या है? मंदिर में क्या? पत्थर जो है अपनी माखी नहीं उड़ा सकता, तो और दूसरे की मतलब माखी कैसे उड़ा देगा? इंसान जो है ना, इंसान माखी उड़ाता है। यहाँ गिर पड़ो आप पे कोई आफत आ जाओ उसमें तो इंसान ही सेवा करेगा। इंसान ही परमात्मा है, इंसान ही एक राक्षस है। मंदिरों में कुछ नहीं रहा इनमें, बर्बाद पैसा बर्बाद करना।
शायद यही बड़ी वजह है कि जिस तरह से भाजपा के लिए बहुत मुश्किल दौर गुजरा यह पहले चरण का चुनाव, उसने दूसरे ढंग का एक नरेशन विकसित किया है बिल्कुल ग्रामीण स्तर पर। इसी तरह से आप मेरे साथ चलिए मुरादाबाद की इस बस्ती में। यहाँ पर देखिए, यह जो सवाल है, यह सवाल जो योगी सरकार से यहाँ के नागरिक पूछ रहे हैं, उसका जवाब कहीं भी किसी सरकारी प्रचार में या कोई भी नेता दे नहीं पाता। बहुत ही सीधा-सीधा सवाल यहाँ की महिलाएं, वाल्मीकि समाज की महिलाएं पूछती हैं। यहाँ इन सब को देखना, समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यह उस जनता की आवाज़ है जो अक्सर चमचमाते हुए टीवी स्क्रीन पर दिखाई नहीं देती, लेकिन वे भारतीय नागरिक हैं और हमारे मतदाता भी हैं।
अगर वो चाहे कि सफाई का काम छोड़कर किसी प्राइवेट महकमे में भी लगे जाकर, तो वहाँ पर भी तनख्वाह कम ही होगी, जाहिर सी बात है। दस हज़ार से ऊपर तो तनख्वाह होगी नहीं प्राइवेट में।
ये बताएं कि अभी जो चुनाव होने वाला है, आपके यहाँ मुरादाबाद में सेकेंड राउंड में चुनाव है, वोट है यहाँ पर, तो क्या माहौल लग रहा है, क्या मुद्दा है आपका, क्या मुद्दा है, आपको सरकार से कहना चाहती हैं?
जी, मैं सरकार से बस इतना ही कहना चाहती हूँ, जो पुरानी पेंशन है वो हमें मिलनी चाहिए और जब महँगाई का ये सिलेंडर इतना महँगा हो गया है, घर की सामग्री इतनी महँगी हो गई है, सब थोड़ा ये सस्ता कर दिया जाए, वरना आम आदमी क्या करेंगे।
थोड़ी सी चर्चा देश की अर्थव्यवस्था की, नौकरियों की, नौकरियों को देने वालों की, क्योंकि इसकी चर्चा राष्ट्रीय स्तर पर बहुत जबरदस्त हो रही है और वहीं जमीन पर भी इसकी दुहाई लगातार देश के नागरिक कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर अब आप देखिए विश्व बैंक का जो आकलन है उसके मुताबिक भारत की औसत सालाना वृद्धि 2020 से लेकर 2023 तक, यानी तीन सालों तक दो दशमलव पचानवे फीसदी रहेगी। लेकिन हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन संसद में कहती हैं, दावा करती हैं कि मौजूदा वित्त वर्ष नौ दशमलव दो दो फीसदी से वृद्धि दर हासिल करेगा। एक तो यह आंकड़ा, और वहीं दूसरी तरफ देखिए कि इसी संसद में, राज्यसभा में जो भाजपा के नेता हैं के जे अल्फोंस, उन्होंने जो बयान दिया वह तो अपने आप में बहुत ही जबरदस्त है और शायद भाजपा की पूरी राजनीति का बिल्कुल निचोड़ है। उन्होंने साफ-साफ कहा कि अंबानी और अडानी की पूजा होनी चाहिए। वजह, क्योंकि वह बड़े पैमाने पर रोजगार दे रहे हैं। अब यह जब भाजपा के सांसद सदन के भीतर कहते हैं तब साफ-साफ समझ आता है कि इस देश में अंबानी और अडानी के पक्ष में जो पूरी सरकार चल रही है, जिसकी बदौलत वहां पे वो दावा करते हैं कि बड़े पैमाने पर रोजगार है, लेकिन वही सरकारी आंकड़ा और तमाम आंकड़े बताते हैं कि इस समय देश भीषण बेरोजगारी से गुजर रहा है। अब आप ये आंकड़े देखिए कि कोरोना काल में अंबानी और अडानी की आय कितनी बढ़ी, तो समझ आ जाएगा कि भाजपा आखिर क्यों अंबानी और अडानी की पूजा करने की बात कर रही है। अब चलते चलते सवाल सबसे बड़ा यह कि टिकैत जी के शब्दों में कहें तो भाजपा का वोट कोको ले गई या कोई और उसमें डेंट मार गया, वह तो पता चलेगा हमें मार्च में। लेकिन इसी बीच योगी जी ने जो कहा वह अपने आप में बहुत आंख खोलने वाला है। देश के एक राज्य का मुख्यमंत्री अपने निवासियों को डरा रहा है कि अगर आपने हमें वोट नहीं दिया तो उत्तर प्रदेश का हाल केरल, पश्चिम बंगाल या कश्मीर जैसा हो जाएगा। वाकई योगी जी, यह तुलना तो शायद ही किसी और मुख्यमंत्री ने की हो कि अपने ही देश को इस तरह से खंडित विखंडित करने की योजना बनाई हो, अपने ही देश के बाकी राज्यों के बारे में इतनी निगेटिव नकारात्मक सोच है। और इसका जवाब सबसे अच्छा एक तो यह कार्टून देता है और वहीं दूसरी तरफ यह गाना देता है। यह गाना केरल से है और यह बताता है कि आखिर धर्म के आधार पर राजनीति करने वाले योगी आदित्यनाथ जी को केरल से इतनी दिक्कत क्यों है। आप खुद देखिए, एंजॉय करिए यह गाना, क्योंकि इससे पता चलता है कि भारत क्या है, जहां हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब एक साथ बैठकर खड़े होकर नृत्य कर सकते हैं। शायद इसी से योगी जी को बहुत तकलीफ है। शुक्रिया।
കാന്ത ഞാനും വരാം തൃശൂർ പൂരം കാണാൻ. കാന്ത ഞാനും വരാം തൃശൂർ പൂരം കാണാൻ.
പൂരമെനിക്കൊന്നു കാണണം കാന്ത, എനിക്കൊന്നു കൂടണം കാന്ത,
പൂരമെനിക്കൊന്നു കൂടണം കാന്ത,
തിമിലയെനിക്കൊന്നു കാണണം കാന്ത.
തിമിലയെനിക്കൊന്നു കാണണം.